आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करेंगे YES BANK की, क्या है इंपैक्ट AT1 Bonds का इसके ऊपर, और साथ ही साथ में प्रशांत कुमार जी का क्या बयान आ रहा है, यहां से आगे की क्या प्रक्रिया होगी। बात करेंगे कि क्या है राइट लेवल आपको अपना अगर YES BANK में निवेश करना है। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। तो देखिए, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में they also understand women empowerment. नारी शक्ति के बारे में उन्होंने बहुत बढ़िया प्रयास किया है और हमारी नारी शक्ति को अपने सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाने के लिए उन्होंने एक नई स्कीम चलाई है, स्पेशली भुवनेश्वर में। स्पाइस मनी, जो कि रूरल फिनटेक company है, वो YES BANK के साथ काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि ओडिशा की mission Shakti to empower rural women enterprise entrepreneurs in state, turning them into business correspondence agent. तो जो वहां पर लोकल एरिया में रूरल वुमेन है, जिनके पास में आगे बिजनेस बढ़ाने की क्षमता है या फिर जो बिजनेस में काम करना चाहते हैं, उनके लिए इन्होंने ये एक प्रयास किया है, जिसके चलते हुए इन्होंने बीसीए एग्रीमेंट एजेंट की तरह से उनको काम करने की शुरुआत कराई है। अब ये अपॉर्चुनिटी है बहुत अच्छी, जिसके चलते हुए मिशन शक्ति के लिए उन्होंने 2000 से ज्यादा इस तरह के बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स नारी शक्ति नेटवर्क का ऑनबोर्ड किया है और ये एक प्रयास है जो आगे चलकर हर प्रदेश में सफल होगा हमारे हिसाब से। अब देखिए AT1 bond होता क्या है? एडिशन टायर 1 बॉन्ड के लिए अब अगर आपको एडिशनल फंडिंग चाहिए होती है बैंक्स को, तो वो उनके पास एक ऑप्शन था जिसके थ्रू वो बॉन्ड के थ्रू अपने फंडिंग को ले सकते थे। अब 2008 की जो फाइनेंशियल क्राइसिस हुई थी, शायद आपको याद ही हो, उस टाइम पर बहुत सारे लेसन लर्न किए गए थे जिसमें बॉन्ड यील्ड का एक बहुत बड़ा फैक्टर था और बेजल 3 नॉर्म अलाउ किए गए थे बॉन्ड इंपोज के लिए AT1 bond holder के लिए, जो कि इमरजेंसी सिचुएशन के लिए काम आ सकते हैं। उन्होंने बैंक की फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छी तरह से इंप्रूव की थी। बट अब हो क्या रहा है, यहां पर एसबीआई का कुछ बयान आ रहा है, सेबी का बयान आ रहा है, YES BANK का बयान आया है, उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए, उन्होंने कहा है कि AT1 become as part of permanent capital for the bank just like common equity. ये सिर्फ इमरजेंसी के टाइम पे यूज किया जाना चाहिए था, बट अब क्या कर रहे हैं बैंक, उसको यूटिलाइज कर रहे हैं अपना प्रॉफिट को इंक्रीज करने के लिए। अब सस्ता रास्ता मिलेगा, पैसा मिलेगा, तो क्यों नहीं लेंगे बैंक, फिर आपको हायर रेट पर बैंक देंगे पैसा। तो इसलिए इन्होंने बेजल 3 नॉर्म्स का थोड़ा सा मिसयूज करना शुरू किया है और कैपिटल रेशियो जो है ग्यारह दशमलव दो, ग्यारह दशमलव पांच प्रतिशत रह गई है। अब ये यहां पर फर्दर 8% के आसपास टीयर 1 इक्विटी कैपिटल के जो रिजर्व कहते हैं वो हो गई है, और टायर 2 जो सप्लीमेंट्री रिजर्व और हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट है वो एक फर्दर उनकी सप्लीमेंट करती है उनको। तो AT1 bond जो है part of bank tier 1 capital, वो जो उनकी बेजल 3 नॉर्म्स की जो इंटरनेशनल नॉर्म्स है उसके काम आती है। अब अगर हम बात करें जो बॉन्ड इश्यूअर है, सबसे बड़ा बॉन्ड इश्यूअर जो है आईडीबीआई बैंक है। यहां पर देखेंगे 41% के आसपास इनका ये पहला बॉन्ड है, दूसरे वाला में 25% का एक्सपोजर है उनके पास में, फिर आपका DSP, ICICI Prudential, IDFC, Tata mutual fund, Kotak mutual fund, Kotak Mahindra mutual fund, तो इन सब के पास में काफी डबल डिजिट के एक्सपोजर है इस AT1 bond के लिए, जो कि एक चैलेंज होगा म्यूचुअल फंड कंपनीज को। यहां पर अभी उनका थोड़ा सा बॉन्ड यील्ड बढ़ने की वजह से यहां पर इनकी वैल्यूएशन कम हो जाएगी। तो अगर आप बात करें आगे कि पिछले साल जो आरबीआई ने अनाउंसमेंट किया था कि YES BANK का रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम थी, आपको शायद पता ही हो, जब प्रशांत कुमार जी ने इनका टेक ओवर किया था, यहां पर collapse could substantially have detrimental impact on the economy. अगर YES BANK टूट जाता तो भारत में जो बैंकिंग सिस्टम है उसकी प्रणाली पर पूरा विश्वास उठ जाता रिटेल निवेशकों का। हाउएवर जो रिस्ट्रक्चरिंग एक्सरसाइज है, Yes Bank has written off 81 bonds, और ये हुआ क्या है उसके लिए cause a loss of 8,400 crore to the holder of these bonds. तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। अब यहां पर even most of the impacted by the right of mutual fund and bank, but some were even retail निवेशक ने भी उस बॉन्ड्स में निवेश किया था, जो कि एक चैलेंज की तरह से यहां पर काम हो सकता है आगे। अब चलकर अगर आगे बात करते हैं, यहां पर चैनल का फाइव एफ रूल हमेशा ध्यान रखना, क्या होंगे सही लेवल बाइंग करने के लिए। और एक और इंपॉर्टेंट अपडेट आपके पास रह गई है। देखिए यहां पर कोविड का इंपैक्ट क्या है कि अब थोड़ा सा लोन डिफॉल्ट दिखाने लगे हैं बैंक्स, यहां पर दिखने भी लगा है, क्योंकि क्या हो रहा है, मार्केट इकोनॉमी में जॉब्स नहीं है, जॉब्स की चैलेंज आ रही है, और साथ ही साथ में महंगाई ने कमर तोड़ डाली है, पेट्रोल 100 रुपए हो गया है, जिसकी वजह से हर चीज में जंप आ रहा है। आप यकीन नहीं मानेंगे, हम अपने कुछ ट्रेडर फ्रेंड्स के साथ बात कर रहे थे, आयरन कॉस्ट करीब करीब 22% इंक्रीज हो गई है with in 1 month timeline. अगर आपने एक महीना पहले खरीदा होता तो आपको 20% 22% के आसपास प्रॉफिट पड़े होते। और यही चीज अगर हम जो हमारा कॉटन यार्न होता है, फैब्रिक यार्न होता है, अगर उसकी बात करें तो वो एक महीने के अंदर 30% इंक्रीज हुआ है। तो ये बहुत सिग्निफिकेंट नंबर है। शायद आपको डे टू डे यूज में नहीं करते हैं इसको, आयरन को आप हमेशा नहीं खरीदेंगे, जब आपको कंस्ट्रक्शन होगा तब यूज करेंगे, बट इससे हर चीज की कॉस्ट बढ़ेगी, इंपैक्ट बहुत बड़ा होगा। और यहां पर जॉब ना होने की वजह से लोगों के पास पैसा नहीं है, तो हो सकता है थोड़ा सा चैलेंजिंग रहे। और यही चैलेंजिंग एनवायरनमेंट होता है जो कि गुड अपॉर्चुनिटी होता है लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए। अगर आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं तो यही आपके लिए सही टाइम है। Please consult financial adviser. अब देखिए, अब यहां पर जी के एनालिस्ट के द्वारा बताया गया है, टेक्निकल एनालिस्ट नीलेश जैन के जो वाइस प्रेसिडेंट है equity research technical derivative at Centurion broking, उन्होंने कहा है कि ये क्रिटिकल लेवल पर खड़ा हुआ है। यहां पर अगर पंद्रह रुपए पचास पैसे टूटता है तो हो सकता है शॉर्ट टर्म में करेक्शन दिखाई दे, बट अगर पंद्रह रुपए पचास पैसे होल्ड करता है तो यहां से ये ऊपर जाने के लिए तैयार रहेगा। एक ट्रेपेजॉइड पैटर्न बनाया है, जो हम बताएंगे आगे इसका, जो कि एक एडवांस नोटिफिकेशन होता है कि आगे की क्या प्रक्रिया हो सकती है। यहां से बहुत अच्छा ब्रेकआउट होने की उम्मीद है। अब देखिए YES BANK में जो बॉन्ड्स की हमने बात की, बॉन्ड से पैसा मिला था, पर अब इनके बॉन्ड्स के डिपॉजिट्स इक्विवेलेंट जो है हमारे कैश डिपॉजिट जो आप बैंक में जाते हैं वो ग्रो कर रहे हैं ट्वेल्व परसेंट पर एनम। जो टोटल डिपॉजिट आ रहे हैं वो बहुत बढ़िया रेट पर ग्रो कर रहे हैं, जो कि एक बहुत सिग्निफिकेंट माइलस्टोन है YES BANK के लिए। अब अगर हम आगे बात करें यहां पर, तो देखिए यहां पर गुड कंसोलिडेशन फेज चल रहा है। बताते हैं कैसे, समझिएगा जरा इसको चार्ट्स पर। तो पहले सबसे पहले फ्राइडे का अगर भाव देखा जाए तो फ्राइडे के दिन यहां पर खुला सोलह रुपए के आसपास, गया सोलह रुपए बीस पैसे और पंद्रह रुपए अस्सी पैसे के आसपास लो बनाकर इसने फिर पंद्रह रुपए नब्बे पैसे पर अपना डे क्लोज किया। अब अगर कुछ पैटर्न देखें तो देखिए यहां से एक बहुत बढ़िया पैटर्न बन रहा है, आपको जो सपोर्ट बता रहा है बीस रुपए सत्तर पैसे के आसपास इसकी सपोर्ट थी और बारह रुपए नब्बे पैसे के आसपास इसका एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, इक्कीस रुपए के आसपास का रेजिस्टेंस रहेगा। अब ये जो सबसे पहला हमने जैसे बताया चौदह रुपए पैंतालीस पैसे का एक बहुत बढ़िया सपोर्ट आ रहा है अगर आप फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट बनाए टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर, तो यहां से अगर सबसे पहला रेजिस्टेंस उसने उसके बाद में सत्रह रुपए पचास पैसे का तोड़ा तो फिर ये अपना लाइफ टाइम हाई बनाने के लिए ऊपर जाने की कोशिश करेगा। अगर हम बात करें बुलिंजर बैंड की, तो बुलिंजर बैंड बहुत नैरो हो चुका है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों, आपको अलग-अलग पैरामीटर पर टेक्निकल एनालिसिस करना है। यहां पर देखिए बहुत नैरो हो चुका है और पंद्रह रुपए साठ पैसे का बहुत स्ट्रॉन्ग डिमांड रहेगी और एक बार सोलह रुपए साठ पैसे इसने तोड़ा, महज एक रुपए की रेंज रह गई अब, जो कि बहुत अच्छी बात है बुलिंजर बैंड के रेफरेंस में। और अगर यहां पर देखें तो देखिए सुपर ट्रेंड के बेसिस पर सत्रह रुपए एक बार तोड़ेगा तो ऊपर जाएगा और आरएसआई एक न्यूट्रल जोन में है, तैंतालीस के आसपास यहां पर आरएसआई बैठा हुआ है। जो हमने ट्रेपेजॉइड पैटर्न की बात की थी, देखिए आपके लिए बना के रखा है, यहां से नैरो पैटर्न होता जा रहा है। हो सकता है महज एक हफ्ते के अंदर या तो ब्रेक अप हो, ब्रेकआउट हो या फिर ब्रेक डाउन हो, इसका बहुत जल्दी आपके लिए ये एक अच्छे लेवल पर मिलेगा। इंटरनेशनल मार्केट प्रेशर है तो हो सकता है कुछ छोटा सा कंसोलिडेशन रहे यहां पर। हमारा आउटलुक बहुत बुलिश है स्टॉक में, अगर आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। हमारे हिसाब से तीन साल का इसका टारगेट करीब करीब पचास रुपए का रहेगा। आप बाय कीजिए, होल्ड रखिए, लॉन्ग टर्म में एक मल्टी बैगर स्टॉक की तरह से काम करेगा। दोस्तों वीडियो चैनल को लाइक कीजिएगा, आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत हैं और अगर आप हमारे साथ ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो हमारे कोई भी वर्कशॉप ज्वाइन कीजिए, मेल आईडी में आपको सब डिटेल मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, बाय।